हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल VS knowledge में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indira Gandhi Centre for Atomic Research की तरफ से नई वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुका है। इस ऑनलाइन फॉर्म को आप कैसे फिल करेंगे, इसी विषय में कंप्लीट डिटेल अपने इस वीडियो में देने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो मैं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं Indira Gandhi Centre for Atomic Research का यह ऑफिशियल साइट है, जहां पे मैं नई वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म फिल करना सिखाऊंगा और कंप्लीट डिटेल अपने इस वीडियो में दूंगा। फ्रेंड्स, यहां पे जो पोस्ट निकाला गया है Indira Gandhi Centre for Atomic Research की तरफ से, वह पोस्ट है upper division clerk, stenographer, work assistant, driver, security guard और वेरियस पोस्ट के लिए यह वैकेंसी निकाली गई है। फ्रेंड्स, एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पे अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल तीन सौ सैंतीस पोस्ट के लिए यह वैकेंसी निकाला गया है। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग एज लिमिट रखा गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे डिटेल वाइज आप जाके इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करना सिखाऊंगा, कैसे आप इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे। इस वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए आपको इस साइट पे आना होगा। इस साइट का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करके इस साइट पे आ जाएंगे। इस साइट पे आने के बाद फ्रेंड्स, पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए फ्रेंड्स, यहाँ पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपना नेम फिल करना है। यहाँ पे फर्स्ट नेम, यहाँ पे मिडिल नेम और यहाँ पे सर नेम आपको अपना फिल करना है। फिर यहाँ पे आपको अपने फादर्स के नेम फिल करना है। यहाँ पे मदर्स नेम फिल करना है। फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे जेंडर आपको अपना सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे मैरिज स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पे नेशनलिटी में आपको इंडियन सेलेक्ट कर लेना है। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना है। जो भी आपका परमानेंट एड्रेस होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। अगर आपका करस्पॉन्डिंग एड्रेस सेम होगा तो यहाँ पे इस बॉक्स में टिक कर लीजिएगा। अगर आपका करस्पॉन्डिंग एड्रेस सेम नहीं है तो यहाँ पे आपको अपना करस्पॉन्डिंग एड्रेस भी फिल कर लेना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी फिल करना है। ईमेल आईडी आपको दो बार फिल करना है। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना अगर अल्टरनेटिव ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो यहाँ पे फिल कर देंगे, अगर नहीं देना चाहते हैं तो स्किप कर देंगे। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड नंबर फिल करना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना लॉगिन आईडी बना लेना है। लॉगिन आईडी जो ऊपर बनाएंगे फ्रेंड्स, वही सेम यहाँ पे भी फिल कर देंगे। फिर यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे कैप्चा कोड को फिल करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे प्रीव्यू आ जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे सारा डिटेल आप दोबारा चेक कर लीजिएगा। अगर आपका कोई भी मिस्टेक होगा तो यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना मिस्टेक सही कर लीजिएगा। अगर आपका कोई मिस्टेक नहीं होगा तो यहाँ पे आई कन्फर्म that इस पर चेक कर लीजिएगा। चेक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपको अपना लॉगिन आईडी फिल करना है। फ्रेंड्स जो लॉगिन आईडी आपने बनाया था वही लॉगिन आईडी यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था वही पासवर्ड यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कैप्चा कोड को फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स अब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। फ्रेंड्स अब आपको अपना ईमेल आईडी वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई करने के लिए फ्रेंड्स आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी यहाँ पे फिल करके वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। ईमेल आईडी वेरीफाई करने के बाद फ्रेंड्स अब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपको पोस्ट डिटेल मिल जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे आप अपने एलिजिबिलिटी के हिसाब से पोस्ट देख लीजिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल उनतालीस पोस्ट के लिए यह वैकेंसी निकाली गई है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक here वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स सब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपका पोस्ट नेम शो करेगा। फ्रेंड्स अब यहाँ पे आपको अपना सब डिसिप्लिन सेलेक्ट कर लेना है। सब डिसिप्लिन सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना कैटेगरी सेलेक्ट करना है। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है। रिलीजन सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना स्टेट ऑफ डोमिसाइल सेलेक्ट करना है। फिर फ्रेंड्स अगर आप डिसेबिलिटी पर्सन हैं तो यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स अगर आप जम्मू कश्मीर के निवासी हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स अगर आपके परिवार से किसी की मौत हुई थी उन्नीस सौ चौरासी के दंगों में तो यहाँ पे आप यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स अगर आप प्रेजेंट टाइम एम्प्लॉयर हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन फिल करना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में पहले आपको दसवीं का फिल करना है। दसवीं का फिल करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपने स्कूल का नेम फिल करना है। स्कूल नेम फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे परसेंटेज फिल करना है। फिर यहाँ पे पासिंग ईयर आपको फिल करना है। ऐसे ही आपको बारहवीं का करना है।
ऐसे ही आपको डिग्री का करना है। करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है। फ्रेंड्स जो फ़ोटो अपलोड करेंगे वो 20 से 50 के बी का होना चाहिए। अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है। जो सिग्नेचर अपलोड करेंगे फ्रेंड्स वो भी आपका 10 से 20 के बी का होना चाहिए। फ्रेंड्स जो फ़ोटो अपलोड करेंगे उस फोटो में आपका नेम और डेट ऑफ फोटो होना चाहिए। अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना सेंटर फॉर एग्जामिनेशन सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको अपना एग्जामिनेशन सिटी सेलेक्ट करना है। यहाँ पे जो भी आप एग्जामिनेशन सिटी सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको तीन एग्जामिनेशन सिटी सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स सब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपके एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे सारा डिटेल आप अपना दोबारा चेक कर लीजिएगा। अगर आपका कोई भी मिस्टेक होगा तो एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना मिस्टेक सही कर लीजिएगा। अगर आपका कोई भी मिस्टेक नहीं होगा तो अब यहाँ पे आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के लिए फ्रेंड्स अगर आप अपना पर्सनल डिटेल शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे आई कन्फर्म डेट वाले पे चेक कर लेना है। चेक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स अब यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो करेगा। फ्रेंड्स अब यहाँ पे आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको फिर से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स सब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है यहाँ पे अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक हियर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स सब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए अपने रजिस्ट्रेशन नंबर से लॉगिन करना होगा। फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपके ईमेल आईडी पे गया होगा, वहीं से रजिस्ट्रेशन नंबर लेके यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कैप्चा कोड को फिल करना है। कैप्चा कोड को फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से अपना पेमेंट कर लेना है। पेमेंट करने के बाद फ्रेंड्स आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर अपने पास रखना है। उसी रजिस्ट्रेशन नंबर से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे। फ्रेंड्स मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और ऐसे ही मोर अपडेट्स के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स।